Onion, प्याज या पलांडू, जिसके बारे में हमने पिछली वीडियो में जाना कि किस प्रकार से ये कौन कौन से रोगों में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती है और इसके क्या क्या गुण कर्म होते हैं, कौन कौन से दोषों पर काम करने वाली होती है। आज हम बात करेंगे इसके प्रयोग के बारे में, यानी कौन कौन से बीमारियों में किस प्रकार से इसका प्रयोग किया जा सकता है। इसका प्रयोग की बात करें तो हम इसके सलाद के रूप में, पकौड़ी के रूप में, कचौड़ी के रूप में, भरता, कलों, नहीं नहीं, ये इसके प्रयोग नहीं है। ये इसके जो हम प्रयोग करते हैं वो है, यानी कि घरेलू तौर पर जो होता है, लेकिन इसके औषधीय प्रयोग थोड़े अलग है, उसके बारे में हम जानते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सादर प्रणाम, मैं विशाल एक बार पुनः स्वागत करता हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल SANATAN MARG पर। मान लीजिए आपके साथ ऐसा हो कि खांसी आए आपको, सूखी खांसी जिसमें कफ वगैरह ना निकले, और इतनी खांसी आए कि आपका गला दर्द होने लगे, इरिटेशन होने लगे गले के अंदर, और ये जो फेफड़े वेफड़े हैं यानी कि जो छाती है ये खांसते खांसते दर्द होने लगे, जिसे हमारी देसी भाषा में बक्खियाँ कहा जाता है। ये बक्खियाँ जब दुखने लगती हैं तो ऐसी समस्या में आपको क्या करना है, जब खांसी में कफ नहीं निकलता है तो उस समय प्याज का जो प्रयोग है, खास करके घी में भून करके प्याज के छोटे छोटे टुकड़े कर लीजिए, उसको अच्छे से घी में भून लीजिए, उसका फिर आप सेवन कीजिए, तो ये आपको जो खांसी है ना, जो बक्खी तोड़ खांसी है, ये ठीक हो जाने वाली है। तो इसका सेवन आप खाली पेट कर सकते हैं, दिन में एक से दो समय इसका सेवन करें तो फिर देखेंगे एक प्याज को आपको भून करके इस तरह से घी में और सेवन करना है सूखी खांसी के अंदर, ये बहुत ही ज़्यादा लाभ देने वाली होती है। फिर बात करते हैं कोई घाव हो जाए आपको, खास करके बाल तोड़ हो जाता है, बाल टूटने की वजह से घाव वगैरह हो जाते हैं या कोई भी घाव हो जाता है जिसमें मवाद वगैरह होता है, तो उसके अंदर आपको क्या करना है, आपको प्याज की चटनी बनानी है। जी हाँ, लेप बनाना है अच्छे से उसका, उसको पीस करके पतला कर लेना है, उसके अंदर मिलानी है आपको हल्दी, और हल्दी मिला करके उस लेप को उस घाव पर रखना है और कपड़े इत्यादि से उसको अच्छे से बांध देना है, जिससे आप देखेंगे दो से तीन पट्टी जब आप उसकी करेंगे तो बड़ी आसानी से उस घाव को सुखाने वाला होता है। और दर्द में क्या करना है, दर्द के अंदर आपको जो ये प्याज है इसका रस निकालना है, रस निकाल करके इसको अच्छे से निचोड़ के इसका रस निकालना है, उसमें हल्दी मिलानी है, उसको फिर हल्का गर्म करना है। हल्का गर्म करने के बाद उस दर्द वाली जगह पर जहां भी आपको दर्द हो, किसी भी प्रकार का चोट इत्यादि से जो दर्द होता है, उसके अंदर आपको इसको लगाना है। फिर देखेंगे आप दो से तीन बार जब आप इसको लगाएंगे और थोड़ी सी गर्माहट देंगे, सिकाई करेंगे, तो वो दर्द वहां से रफू चक्कर हो जाने वाला है। फिर आप कहेंगे दर्द का तो हो गया, सूजन, तो सूजन में भी आपको यही करना है। सूजन में आप एक काम कर सकते हैं, प्याज और लहसुन दोनों की चटनी बना सकते हैं। दोनों की चटनी को गर्म करके उस जगह पर लगा सकते हैं जहाँ पर इन्फ्लेमेशन हुई है, सूजन हुई है, चाहे वो घुटने वगैरह होते हैं या अर्थराइटिस वगैरह से सूज जाते हैं गठिया में, या किसी भी प्रकार के चोट दर्द इत्यादि से हो, तो उन सभी सूजन में ये अच्छा काम करने वाला होता है। फिर कई बार बच्चों के पेट में कीड़े वगैरह हो जाते हैं, तो उसके अंदर कैसे प्रयोग करना है, प्याज का रस लीजिए दो चम्मच, एक चम्मच उसमें मिलाइए मधु अर्थात कि शहद, हनी, तो दो चम्मच प्याज के रस में एक चम्मच शहद मिला करके आप उसको बच्चों को चटा सकते हैं, बड़े को हुआ है पेट में, जिसको भी हुआ है, तो इस तरह से विषम मात्रा में प्रयोग करना है। शहद एक चम्मच होगा तो प्याज का रस दो चम्मच होगा, तो दोनों अलग अलग मात्रा में होंगे, सेम मात्रा में नहीं होंगे। फिर जब चेहरे इत्यादि पर या शरीर पर कहीं भी काले धब्बे हो जाते हैं या कहीं की झाइयाँ वगैरह हो जाती हैं, इस तरह की समस्या होती है, तो उसमें प्याज का पेस्ट लेकर के आप उस जगह पर 20 मिनट तक लगाएं, उसको छोड़ दें, सूखने दें, फिर उसको आप धो सकते हैं। इस तरह से करने से काफ़ी लंबे प्रयोग के बाद वह ठीक हो जाता है या कहें कि उस दाग इत्यादि को, ब्लैक हेड्स वगैरह को कम करने वाला होता है। फिर बाल वगैरह बहुत ज़्यादा झड़ते हैं जिसके, उस तरह की समस्या में प्याज का प्रयोग किया जाता है। खास करके इसके रस का, प्याज का रस लेते हैं, उसको अच्छे से बालों की जड़ों में लगाते हैं, पंद्रह से बीस मिनट तक उसको रहने देते हैं, फिर अच्छे से आप जो भी शैम्पू इत्यादि करते हैं उस तरह से करके इसको धो लीजिए। तो ये बालों के झड़ने की जो समस्या होती है उसको ये कम करता है, धीमा करता है। देखिए, अब आप सिर्फ बाल झड़ने की समस्या में प्याज का रस लगा लेंगे और कहेंगे कि देखो जी आपने कहा था और ये हो नहीं। इसमें सिर्फ प्याज का रस काम नहीं करने वाला, वो सिर्फ एक फैक्टर है। इसमें आपका पेट, पाचन या कहें कि वायु, पित्त जो होते हैं, ये इनका जो बैलेंस होता है, ये सभी चीज़ें फैक्टर रखते हैं। तो सभी चीज़ों को कंट्रोल करके फिर आप प्याज का रस लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। फिर बात करें वाजीकरण। वाजीकरण यानी कि स्पर्म काउंट को, स्पर्म क्वालिटी को अच्छा करने के लिए या इनफर्टिलिटी जैसी समस्या के अंदर प्रयोग करने के लिए प्याज का बीज प्रयोग किया जाता है। प्याज के बीज को अनार के रस के साथ सेवन किया जाता है तो वह उसमें कारगर रहता है। फिर रक्त स्राव या कहें कि माहवारी से रक्त गिर रहा हो, नक्सीर से गिर रहा हो, बवासीर से गिर रहा हो, पाइल्स में गिर रहा हो, उन सभी के अंदर प्याज को दूध में उबाल करके फिर उसका सेवन किया जाता है। फिर बात करें भूख इत्यादि को बढ़ाने के लिए तो प्याज का सलाद सबसे बेस्ट है। सलाद काटिए, उस पर सेंधा नमक छिड़किए, खाने से पहले उसका सेवन कीजिए, फिर भोजन कीजिए पाँच सात मिनट बाद। फिर उसके बाद बात करें तो अजीर्ण यानी अपच हो जाती है, जब भोजन सही से पचता नहीं है, पेट में पड़ा रहता है, उस समय प्याज का तीन से चार चम्मच रस लेना है और उसका सेवन करना है, उससे वह ठीक हो जाने वाला है। फिर जब कई बार नक्सीर गिरती है यानी नाक से खून गिरता है, तो उसी समय तुरंत प्याज के दो दो बूंद रस डाल देने से वह रुक जाता है। और आंखों की समस्या में भी प्याज का रस का ही सेवन किया जाता है, आंखों में नहीं डालना है। प्याज का रस दो से चार चम्मच सुबह सुबह खाली पेट इसका सेवन करना है, जो कि आंखों की समस्या में लाभदायक होता है। इस प्रकार से प्याज के बहुत सारे प्रयोग होते हैं। तो ये सभी प्रयोग आप अपने घर में बड़ी आसानी से कर सकते हैं और ये लाभ देने वाले होते हैं, परंतु सिर्फ प्रयोग के बल पर हर चीज़ ठीक नहीं की जा सकती है। पूरा का पूरा जो लाइफस्टाइल है, दिनचर्या है, उन सभी चीज़ को, रूटीन को आपको सही करना पड़ता है, उसके बाद भी प्रयोग इफेक्टिव होते हैं। तो इसी प्रकार की ज्ञानवर्धक और स्वास्थ्यवर्धक जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंचे। आज के लिए विदा लेते हैं, सादर प्रणाम।